शुगर मिल संगर समीती ने अपनी आठ सुत्री मांगो को लेकर के मुख्य मंत्री के नाम नायब तेसिलदार को सोपा ग्यापन वो निकाली रेली आलोट नगर के बिठल मंदिर मंगलवार को शुगर मिल संगर समीती दुवारा पेदल रेली निकाल करके तैसिल काराले पहु पताया गया है कि ग्रामबासियों के अधिपत्यम में कई वर्सों से चली आ रही करशी भूमियों पर भूमी स्वामी स्वतर प्रधान करने की मान की गई है। संबंदित जानकारी को तुरंत प्रदान किये जाने सहीत विभिन मांगो को लेकर के मुक्य मंत्री के नाम ग्यापन नायब तेसिलदार मुकेत सोनी को सोपा गया। इस मौके पर विभिन गाओं के किसान सहीत बड़ी संक्या में मौजुद रहे है। आलोट संवाद जाता अतुल कुमार वर्माई की रिपोर्ट। किस विभिन के लेकर आज आपने क्यापन दिया है। यह एक बहुत यह गंबीर विशह है। सन उननीस सो चियालेस के लगबग जब देश आजाद हुआ था उसी समय की बात थी। एक सुगर मिल करके कंपनी आई थी। उन्होंने लगबग सत्रा अठारा गाओं है। उन गाओं में दो से दो जारेक लगबग जमीन है। वह जमीन उन्हों लीच पर रखी थी। और कुछ मशीन अपने आ चुकी थी। और जो मुख की मशीन जो उनकी थी। वह लगबग उन्नीस सो स्टालेस में आनेगा था। उसी समय भारत पकिस्तान का बटवारा हुआ। उसी बटवारे में जो उनका मुख की मार्ग था मशीन का। इसी समय वह सुगर मिल वाला या मिल नहीं डाल पाए। और कुछ मशीन यह आ गए थी। यह इनकी सड़ गई है। और हुआ यह के जिन किसानों ने जमीन दीती उनका मुआजब ही नहीं मिला है। अब 70 साल से लगबग जो किसाने उस जमीन पे खेती कर रहे हैं। बाकि उनको मालिकाना हक नहीं मिल रहा है। किसान को एक यूरिय की बोरी के लिए दर दर भठकना पड़ रहा है। और आस्तिक जमीन किसानों कही है। हम सरकार से यह पेक्सार रखते हैं। कि शासन इस जमीन को पाती वगरा बना के दे। और जो भी शासन का लाब मिले हमें। जमीनी किसाने के हैं। एक मजदूरी की तरह कायरी कर रहे हैं। किसानों कुछ भी नहीं मिल रहा है। लगातार सत्तर से पिचोतर वरस्तर तक। आपकी मांगों का निराकरण नहीं होता तो हमें अबी शुरुआत की ये विदिवत रूप से एडिम साफ को मने ग्यापन दिया है अगर हमारे वांगे आगे सुनवाई होती है तो ठीके ने तुम कलेक्टर मोदे साथ तक जाएंगे वांभी अगर सुनवाई नहीं होती है त उसका जावद्दार पूरी तरो परशाशन रहेगा.